WhatsApp update kaise kare अगर नहीं हो रहा है तो। हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने फ़ोन में WhatsApp को अपडेट कर रहे हैं और अपडेट नहीं हो रहा है तो कैसे आप उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, यही आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। अपडेट करने से भाई जो भी नए नए फीचर्स आपकी ऐप में ऐड होते हैं वो आपको अपडेट करने के बाद ही मिलते हैं। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ अपडेट करते कैसे हैं। Play Store पर जाते हैं, जाकर यहाँ पर सर्च वाला ऑप्शन अब नीचे आ चुका है, पहले ऊपर था। अब यहाँ पर आपको WhatsApp लिख देना है। WhatsApp लिखोगे यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन दिखेगा अगर अपडेट आया होगा तो। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ऐप अपडेट होना शुरू हो जाएगी। पर अपडेट होने से पहले आपको चेक कर लेना है आपके फ़ोन में नेट का बैलेंस या फिर वाईफाई से कनेक्टेड आपका फ़ोन होना चाहिए। जैसे आप अपडेट पर दबाओगे यहाँ पर ऐप अपडेट होना शुरू हो जाती है। पेंडिंग अगर प्रॉब्लम आती है, अगर आपके में अपडेट नहीं हो रहा है, पेंडिंग दिखा रहा है, तो कैसे ठीक करना है वही मैं बता रहा हूँ आपको। तो आपको क्या करना है, बैक आना है, उसके बाद आपको फ़ोन की जो है सेटिंग्स के ऊपर जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करके ऐप मैनेजमेंट आएगा, यहाँ पर क्लिक करना है। करने के बाद ये आपके सामने सारी ऐप्स आ जाएंगी। यहाँ पर आपको Play Store ऐप को देखना है, जहाँ पर भी ऊपर नीचे करके आपको Play Store दिखे उसके सामने यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको स्टोरेज यूजेस का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लियर कैश का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, क्लियर कैश यहाँ से आपको कर देना है। यहाँ से करके आपको बैक आ जाना है। फिर दोबारा से आपको अपने Play Store पर जाना है और अपनी ऐप को अपडेट कर लेना है। अब जो आपको पेंडिंग की प्रॉब्लम थी वो नहीं आएगी और आपकी ऐप अपडेट होना शुरू हो जाएगी, जैसे कि मेरी हो रही है। बस आपको चेक करना है आपके फ़ोन में प्रॉपर नेट या वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए।